bhupesh baghel जी और कांग्रेस पार्टी विपक्ष में है, इनके पास कोई मुद्दा नहीं है कि जो डायरिया के लक्षण है उसमें इन चार घंटे पाँच घंटे में कोई मृत्यु होगी, फिर भी हम लोग उसको पोस्टमार्टम करके उसकी जानकारी ले रहे हैं। इतना समय भी नहीं मिलता कि वो हॉस्पिटल वो जा सके या हमारे हेल्थ वर्कर को सूचना मिले। और मैं बता दूं, हमारे यहाँ दस हज़ार से ऊपर डायरिया के केस अभी तक हो चुके हैं। इसके लिए पूरे छत्तीसगढ़ में कड़े निर्देश दिए गए हैं। इस मामले को लेकर जिस प्रकार से कांग्रेस बढ़ा चढ़ा कर बता रही है,
इन दिनों डायरिया से लेकर राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र जो बैगा आदिवासी उनकी जो मौत हो रही है और आदिवासी जो इलाके में पोटा केबिन में जो जो छात्रों की जो मौत हुई उसको लेकर छत्तीसगढ़ की राजनीति गरमाई हुई। कांग्रेस का ये आरोप है कि राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र और आदिवासियों को लेकर, उनके स्वास्थ्य को लेकर, उनके जीवन को लेकर शायद सरकार सीरियस नहीं है। इस पर बात करने के लिए स्वास्थ्य मंत्री shyam bihari jaiswal यहाँ पर मौजूद हैं। कांग्रेस का सीधा सीधा आरोप है कि आप लोग आदिवासी के दत्तक पुत्र बैगा आदिवासियों का ख्याल नहीं रख रहे हैं और इतने विचलित हैं कि वो राष्ट्रपति को इसको लेकर पत्र लिखना चाह रहे हैं। उनका कहना है कि डायरिया से मौत हो रही है, स्वास्थ्य विभाग सोया हुआ है। क्या कहना है?
देखिए, अभी तक ये स्पष्ट नहीं है कि मौत केवल डायरिया से हुई है। इस बात से हम इनकार भी नहीं कर सक रहे हैं अभी, चूँकि सभी केसों के पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स आने हैं और जो चार केसों की स्पेसिफिक जानकारी है, एक मौत में शाम को जो किसान है खेतों में काम करके चार पाँच बजे लौटता है और रात में दस बजे उसकी मृत्यु हो जाती है। तो मुझे नहीं लगता कि जो डायरिया के लक्षण है उसमें इन चार घंटे पाँच घंटे में कोई मृत्यु होगी, फिर भी हम लोग उसको पोस्टमार्टम करके उसकी जानकारी ले रहे हैं। और किसान घर में रहता है और रात में दस बजे तक में उसकी मृत्यु होती है, इतना समय भी नहीं मिलता कि वो हॉस्पिटल वो जा सके या हमारे हेल्थ वर्कर को सूचना मिले। दूसरी मौत में एक महिला रात को भोजन बनाती है, उसके पति जंगल से कुछ पुटू और मशरूम,
मतलब कुल मिला के आपका कहना है कि जो चारों मौतें हुई है डायरिया से हुई है, ये कंफर्म अभी नहीं हुआ है।
निश्चित रूप से उसके पोस्टमार्टम रिपोर्ट और विशेषज्ञों का उसमें रिपोर्ट लिया जा रहा है कि मौत की असली वजह क्या है। और मैं बता दूं, हमारे यहाँ दस हज़ार से ऊपर डायरिया के केस अभी तक हो चुके हैं और हम लोगों ने पूरे सफलतापूर्वक एक भी ऐसी कोई घटना नहीं है जिसमें लापरवाही से डॉक्टरों के या हेल्थ वर्कर के किसी मौत हुआ हो।
अच्छा, इसको इस तरह की घटनाएं और ना फैले, क्योंकि बरसात के समय होता ही है कि डायरिया के बहुत सारे केस देखने को मिलते हैं। इसको लेकर अब सभी अस्पतालों को, स्वास्थ्य विभाग को, अधिकारियों को क्या दिशा निर्देश दिया है?
इसके लिए पूरे छत्तीसगढ़ में कड़े निर्देश दिए गए हैं, किसी प्रकार का कोई लापरवाही न बरता जाए। पूरे हॉस्पिटलों में इससे निपटने के लिए ओ आर एस है, इससे और क्लोरीन की दवाइयाँ हैं, जन जागरूकता फैलाने का जो काम है वो सारे चीज़ युद्ध स्तर पर हमारे चल रहे हैं।
क्या लग रहा है bhupesh baghel और कांग्रेस इस पूरे मामले को लेकर राजनीति कर रही है?
इस मामले को लेकर जिस प्रकार से कांग्रेस बढ़ा चढ़ा कर बता रही है वैसा नहीं है। माननीय विष्णु देव साय जी की सरकार हर मुद्दे पर और ख़ासकर हमारे जनजाति क्षेत्र के पिछड़े क्षेत्रों के वनवासियों के उनके लिए सर्वांगीण विकास और उनके सभी चीज़ों की चिंता कर रही है। तो हेल्थ में चिंता नहीं करने का सवाल ही उत्पन्न नहीं होता है। चूँकि अब bhupesh baghel जी और कांग्रेस पार्टी विपक्ष में है, इनके पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए किसी मुद्दे को भी उछालना इनका काम हो गया है।
आप लोग कल पूरे मंत्रिमंडल के साथ अयोध्या गए, अयोध्या में क्या आप वहाँ के लोगों से बातचीत हुई कि आखिर क्या वजह थी कि वहाँ पे आपका सांसद हार गया, इसको लेकर कुछ बातचीत हुई, वहाँ के लोगों का क्या कहना है?
देखिए, अयोध्या सीट नहीं हो, फैजाबाद है लोकसभा। प्रॉपर जो अयोध्या है उस विधानसभा में हम लोगों ने जीता है और लगातार वहाँ से जीतते आ रहे हैं, तो उसमें कहीं विषय ही नहीं है। प्रॉपर जो अयोध्या विधानसभा है।
वहाँ के लोगों में कुछ अफसोस है कि वो सांसद नहीं बना पाए। अयोध्या खैर फैजाबाद में ही आता है, मगर अयोध्या के लोगों को कुछ।
देखिए, प्रॉपर अयोध्या के लोगों से हमारा मिलना हुआ और वहाँ से पार्टी जीती है और उसके आगे फैजाबाद क्षेत्र के लोगों से भेंट नहीं हो पाया, इसलिए मैं इस विषय में ज़्यादा नहीं।
एक आखिरी सवाल ये है कि अब छत्तीसगढ़ के लोगों को, भारतीय जनता पार्टी के लोगों को और आपके विधायकों को भी इस बात का इंतजार है कि आखिर मंत्रिमंडल का विस्तार कब तक होगा और विधानसभा उपाध्यक्ष भी बनाए जाने हैं, तो ये कब तक हो पाएगा और किसकी किसकी संभावना नजर आ रही?
देखिए, ये पार्टी और माननीय मुख्यमंत्री जी का विशेषाधिकार है। इसमें पार्टी के वरिष्ठ नेतागण और माननीय मुख्यमंत्री जी सहित प्रमुख लोग इस पर निर्णय करेंगे। जो भी निर्णय करेंगे, हमारे सभी योग्य लोग हैं और आगे भविष्य में दो मंत्री और नए बनाए जाएंगे, विधानसभा के उपाध्यक्ष भी बनेंगे।
ऐसा चर्चा है कि नगरीय निकाय चुनाव तक टल गया है मामला, ऐसा कुछ है क्या?
देखिए, अभी ऐसा कोई निश्चित कोई गाइडलाइन जारी नहीं हुई है। एक अनुमान है, जो जैसा अनुमान लगा सकता है अनुमान लगा रहा है।
चलिए, ये थे shyam bihari jaiswal जी और इनका कहना है कि जिस मुद्दे को लेकर, जिस बैगा आदिवासियों की मौत को लेकर कांग्रेस हल्ला मचारी राजनीति कर रही है और उनका कहना है कि डायरिया से मौत हुई है, अभी तक किसी भी पोस्टमार्टम, मतलब अभी तक जो जांच हुई उसमें बिल्कुल स्पष्ट नहीं हुआ है कि जो मौतें हुई है कवर्धा जिले में वो केवल डायरिया से हुई है। इसके साथ साथ सरकार और स्वास्थ्य विभाग इसको लेकर पूरी तरह से गंभीर है। स्वास्थ्य विभाग के सभी अफसरों को और जिला अस्पतालों को निर्देश दे दिया गया है कि डायरिया को रोकने के लिए उचित कदम लें, निर्णय लें और पूरी तरह से तैयार रहें। कैमरामैन संजीव सिन्हा के साथ राजेश मिश्रा, IBC24 Raipur.
देखिए, स्वास्थ्य विभाग एक बड़ा व्यापक
हमारा ये वीडियो, हमारी ये बातचीत अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने सुझाव हमको देना ना भूलें और मुझे और मेरे कैमरामैन संजीव सिन्हा को दे इजाज़त।
हमने कार्यभार संभाला तो पाँच सालों में पिछले सरकार ने स्वास्थ्य।
नमस्कार।